Hello friends, welcome to Edu Hub. Edu Hub online classes में आपका स्वागत है दोस्तों। आज का जो हमारा टॉपिक है, आज हम राजस्थान के राष्ट्रीय उद्यान के महत्वपूर्ण प्रश्न के ऊपर डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आज हो गई है ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त। ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त से लेकर ये पूरा अगस्त का जो महीना जितने दिन और रह गए हैं इसके अंदर हम ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। एक सितंबर से मैं आपकी जो है राजस्थान स्टेनोग्राफर की क्लासेस स्टार्ट करवा दूंगा। फ्रेंड्स मेरा ये टारगेट रहेगा एक महीने के अंदर हम केवल राजस्थान हिस्ट्री को कंप्लीट करेंगे। एनी how एक घंटे की क्लास, दो घंटे की क्लास लगानी पड़े, चाहे तीन घंटे की क्लास लगानी पड़े, एक मंथ के अंदर मैं आपका राजस्थान हिस्ट्री पूरा एंड टू एंड क्लियर करवाऊंगा। ऐसे नहीं कि कुछ चीजें छोड़ दूंगा उसमें, ठीक है। एक महीने के अंदर फिर हम राजस्थान कल्चर को पकड़ेंगे और एक महीने के अंदर हम राजस्थान जियोग्राफी की बात करेंगे और एक महीने के अंदर हम राजस्थान के पूरा जो कि करंट अफेयर है दो सालों का उसको कवर करने की कोशिश करेंगे। तो ये तो हो गया चार महीने का प्लान। और पंद्रह दिन और पंद्रह दिन, पंद्रह दिन में जनरल हिंदी और पंद्रह दिन में जनरल इंग्लिश को कंप्लीट करेंगे। तो ये मेरा पूरा स्टडी प्लान रहेगा एक सितंबर से। आप मेरे को बस पांच महीने दो, पांच महीनों के अंदर आपका राजस्थान स्टेनोग्राफर के एग्जाम के लिए मैं आपको एकदम प्रिपेयर कर दूंगा। उसके बाद आप जाना एग्जाम देने के लिए और आपका एग्जाम क्लियर होगा ही होगा फ्रेंड्स, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। लेकिन आपको उसके लिए पढ़ना पड़ेगा, आपको मेरा सेशन शेयर करना पड़ेगा, आपको दोस्तों को और इन्वॉल्व करना पड़ेगा, आपको मेरे को मोटिवेट करना पड़ेगा। मैं भी आप लोगों को डेली बेसिस पर मोटिवेशन बूस्ट करूंगा, तभी जाके क्या होगा, दोनों का तालमेल बैठेगा, तो ही मैं ये काम करा पाऊंगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो आज हम देखते हैं राजस्थान के राष्ट्रीय उद्यान के महत्वपूर्ण प्रश्न। महत्वपूर्ण प्रश्न को छोड़ के मैं आपको ये पूरा टॉपिक ही पूरा आज रिवाइज करा दूंगा। आप देखना ये क्वेश्चंस इतने अच्छे हैं जिससे आपको लगेगा कि वाओ सर ये पूरा आज तो टॉपिक मेरा क्लियर हो गया। देश का सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? सबसे छोटा बाघ अभ्यारण्य, ये बाघ है, ठीक है। देश का सबसे छोटा बाघ अभ्यारण्य कौन सा है? तो रणथंभौर बाघ अभ्यारण्य, रणथंभौर अभ्यारण्य जो है वो देश का सबसे छोटा बाघ अभ्यारण्य है। भारतीय बाघों का घर भी कहते हैं इसको। राजस्थान की सर्वप्रथम बाघ परियोजना जो है वो यहीं से स्टार्ट हुई थी। राजस्थान की सर्वप्रथम बाघ परियोजना, ये बाघ है दोस्तों, ये गलत प्रिंट हो गया है, ठीक है, बाघ परियोजना है। देश का सबसे छोटा बाघ अभ्यारण्य कौन सा है? तो आप बोलेंगे रणथंभौर अभ्यारण्य। रणथंभौर अभ्यारण्य को भारतीय बाघों का घर कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? भारतीय बाघों का घर कहते हैं। राजस्थान की सर्वप्रथम बाघ परियोजना यहीं से स्टार्ट हुई थी। एक नवंबर 1980 को राजस्थान का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया।
एक नवंबर 1980 को राजस्थान का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया और 1974 में टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट शुरू किया गया था। तो आप देख रहे हो एक ही क्वेश्चंस के अंदर मैंने आपको कितनी चीजें याद करा दी। मैंने आपको बोला देश का सबसे छोटा बाघ अभ्यारण्य कौन सा है, आपका आंसर था रणथंभौर अभ्यारण्य, जो कि सवाई माधोपुर में स्थित है। इसको भारतीय बाघों का घर कहते हैं, यानी जो भारतीय बाघ है वो यहाँ पे रहते हैं, तो इसको भारतीय बाघों का घर कहा जाता है। राजस्थान की सर्वप्रथम बाघ परियोजना यहीं से स्टार्ट हुई थी, ठीक है। एक नवंबर 1980 को राजस्थान का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। यह राजस्थान का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। कौन सा? रणथंभौर अभ्यारण्य जो है, एक नवंबर 1980 को इसे राजस्थान का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। 1974 में टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट शुरू किया गया था, ठीक है। 1974 में यहाँ पे टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट शुरू किया गया। आगे चलो, एशिया का सबसे बड़ा पक्षी प्रजनन केंद्र कौन सा है? हम बात कर रहे हैं ना कि भारत की, हम बात कर रहे हैं एशिया की। एशिया का सबसे बड़ा पक्षी प्रजनन केंद्र कौन सा है? केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो है यह एशिया का सबसे बड़ा पक्षी प्रजनन केंद्र है दोस्तों। भरतपुर में गंभीर व बाण गंगा नदी के किनारे स्थित है। भरतपुर में यह गंभीर व बाण गंगा नदी के किनारे स्थित है। कौन? केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। राष्ट्रीय राजमार्ग 11 में स्थित है। 1956 में इसको पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया और 1985 में इसको विश्व धरोहर में शामिल किया गया। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बातों को मैंने इसमें शामिल किया है फ्रेंड्स, ध्यान लगा के इस लेक्चर को आप अटेंड करें। एशिया का सबसे बड़ा पक्षी प्रजनन केंद्र केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो है वो भरतपुर के अंदर जो है यह एशिया का सबसे बड़ा पक्षी प्रजनन केंद्र है। भरतपुर में यह गंभीर व बाण गंगा नदी के किनारे स्थित है। राष्ट्रीय राजमार्ग 11 में स्थित है। और देखो दो चीजें इंपॉर्टेंट है कि 1956 में तो इसको पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया और 85 के अंदर विश्व धरोहर में शामिल कर लिया गया केवलादेव पक्षी अभ्यारण्य को, ठीक है। चलो अब एक बार हम इसका रिव्यू कर लेते हैं। देश का सबसे छोटा बाघ अभ्यारण्य कौन सा है?
तो आप क्या बोलेंगे? रणथंभौर अभ्यारण्य जो है यह देश का सबसे छोटा बाघ अभ्यारण्य है। इसे भारतीय बाघों का घर कहते हैं। राजस्थान का सर्वप्रथम बाघ परियोजना यहीं पे स्टार्ट हुई थी। 1 नवंबर 1980 को राजस्थान का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया और 1974 में टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट यहाँ पे शुरू किया गया। ठीक है, दूसरी चीज, दूसरा क्वेश्चन, एशिया का सबसे बड़ा प्रजनन केंद्र केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान को एशिया का सबसे बड़ा पक्षी प्रजनन केंद्र कहा गया और यह भरतपुर में है। गंभीरी व बाणगंगा नदी के किनारे पे स्थित है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान और यह राष्ट्रीय राजमार्ग 11 पे स्थित है। 1956 में तो इसको पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया। ठीक है, इसको पक्षियों का संसार कहा जाता है, पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है और 1985 में इसको विश्व धरोहर में शामिल कर लिया गया दोस्तों। क्लियर? आगे चलो, राजस्थान का तीसरा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो दर्रा वन्य जीव अभ्यारण्य जो है यह राजस्थान का तीसरा राष्ट्रीय उद्यान है। 9 जनवरी 2012 में राजस्थान का तीसरा राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। कब? 9 जनवरी 2012 में घोषित हुआ है दोस्तों। तो आप इस चीज को देखो, मेरा क्वेश्चन है राजस्थान का तीसरा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो मैंने आपको बताया दर्रा वन्य जीव अभ्यारण्य, जिसको 9 जनवरी 2012 में 9 जनवरी 2012 में राजस्थान का तीसरा राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। यहाँ पर आपको सर्वाधिक सारस व घड़ियाल पाए जाएंगे। सर्वाधिक सारस व घड़ियाल आपको यहीं पे मिलेंगे। 2013 में यह राजस्थान का तीसरा टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट अभ्यारण्य घोषित किया गया। कब? 2013 में राजस्थान का इसको तीसरा टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट 2013 में और 2012 में तीसरा राष्ट्रीय उद्यान घोषित हुआ। देखो दो चीजें अलग-अलग है, ठीक है, मिक्स मत करना। जैसे मैंने आपको अभी यहां पे भी बताया था, 1956 में केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान को पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया था। कब? 1956 को। लेकिन इसी को ही 1985 के अंदर विश्व धरोहर में शामिल किया गया। क्लियर? और जो ये दर्रा वन्यजीव अभ्यारण्य है 2012 में इसको राजस्थान का तीसरा राष्ट्रीय उद्यान और 2013 में तीसरा tiger project, tiger reserve project घोषित किया गया।
आगे देखो, राजस्थान में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? तो दोस्तों राजस्थान में तीन राष्ट्रीय उद्यान हैं। कौन कौन से? मैंने अभी आपको पढ़ाया, केव रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान और मुकुंदरा या दर्रा हिल्स के नाम से ये प्रसिद्ध है। तीन राष्ट्रीय उद्यान है राजस्थान में। क्लियर है दोस्तों? राजस्थान में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? तो राजस्थान में तीन राष्ट्रीय उद्यान हैं। ए, कितने? तीन। पहला है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, दूसरा है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, तीसरा है मुकुंदरा या दर्रा हिल्स अभ्यारण्य। राजस्थान में वन्य जीव अभ्यारण्य कितने हैं? देखो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थान में वन्य जीव अभ्यारण्य कितने हैं? राष्ट्रीय उद्यान तो तीन है और वन्य जीव अभ्यारण्य की बात करें तो वो है 26। ठीक है, ये क्वेश्चन आया था दोस्तों, उद्योग प्रसार अधिकारी का एग्जाम हुआ था 2018 के अंदर, उसमें ये क्वेश्चन आया था कि राजस्थान में वन्य जीव अभ्यारण्य की संख्या कितनी है, तो आप बोलोगे 26 है। माउंट आबू अभ्यारण्य को हटा दिया और बिसलपुर अभ्यारण्य को नवीन अभ्यारण्य घोषित किया गया। देखो राजस्थान में वन्य जीव अभ्यारण्य है 26, माउंट आबू को हटा दिया और बिसलपुर अभ्यारण्य को नया अभ्यारण्य घोषित किया गया। क्लियर? अब एक बार हम रिव्यू कर लेते हैं। राजस्थान में राष्ट्रीय उद्यान, एक बार हम इसका एक बार रिव्यू करेंगे जिससे क्या होगा, हमें चीजें और क्लियर हो जाएगी। ठीक है, राजस्थान का तीसरा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो हमारा आंसर है दर्रा वन्य जीव अभ्यारण्य। बारह जनवरी दो हज-, नौ जनवरी 2012 में इसको राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। यहाँ पर सर्वाधिक सारस और घड़ियाल पाए जाते हैं। किसमें? दर्रा वन्य जीव अभ्यारण्य। और ये कहाँ पे है? झालावाड़ में। ठीक है, 2013 में राजस्थान का तीसरा टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट, तीसरा टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट घोषित किया। कब? 2013 में। 2012 में क्या? राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। क्लियर? आगे देखो, राजस्थान में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? तो राजस्थान में तीन राष्ट्रीय उद्यान हैं। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान और मुकुंदरा हिल्स। ये चीजें याद कर लो फ्रेंड्स, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। राजस्थान में तीन राष्ट्रीय उद्यान हैं। रणथंभौर जो कि देश का सबसे छोटा बाघ अभ्यारण्य है, और केवलादेव जो कि पक्षी एशिया का सबसे बड़ा पक्षी प्रजनन केंद्र है, और मुकुंदरा हिल्स जो कि तीसरे नंबर पर राजस्थान का राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था।
यहाँ पे सारस और घड़ियाल पाए जाते हैं, ये भी ध्यान रखना। राजस्थान में वन्य जीव अभ्यारण्य कितने हैं? तो राजस्थान में 26 वन्य जीव अभ्यारण्य है। माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य को हटा दिया। माउंट आबू अभ्यारण्य को क्यों हटाया? क्योंकि इसको इको सेंसिटिव जोन बना दिया गया। माउंट आबू अभ्यारण्य को इको सेंसिटिव जोन में कन्वर्ट कर दिया गया और बिसलपुर अभ्यारण्य जो है उसको नवीन अभ्यारण्य घोषित किया। और टोटल राजस्थान में कितने? 26 वन्य जीव अभ्यारण्य है। कितने हैं? 26 हैं। राष्ट्रीय मरु उद्यान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय मरु उद्यान कहाँ स्थित है? तो जैसलमेर में सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। राष्ट्रीय मरु उद्यान कहाँ पे स्थित है? जैसलमेर में स्थित है। कहाँ पे? जैसलमेर में स्थित है। परंतु राष्ट्रीय उद्यान में इसको शामिल नहीं किया गया। राजस्थान में तो तीन ही राष्ट्रीय उद्यान हैं। कौन कौन से? रणथंबोर, केवलादेव और मुकुंदरा हिल्स। लेकिन राष्ट्रीय मरु उद्यान नाम है इसका, इसका नाम क्या है? राष्ट्रीय मरु उद्यान कहाँ पे है? जैसलमेर में है, लेकिन इसको राष्ट्रीय उद्यान में शामिल नहीं किया गया। ये सबसे बड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो यही है। ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि सबसे बड़ा है, लेकिन इसको राष्ट्रीय उद्यान में शामिल नहीं किया गया। ये Akal food fossil park, Akal food fossils park यहाँ पे स्थापित किया गया है। और जो सेवण घास है ना दोस्तों, वो यहाँ पे पाई जाती है, जिसको सबसे पौष्टिक घास बोला जाता है, सेवण घास। सेवण घास जो गाय चरती है उसका जो दूध होता है वो बहुत ज्यादा पौष्टिक होता है, इसलिए सेवन घास को सबसे ज्यादा पौष्टिक घास माना गया है। ये आपको जैसलमेर में पाई जाएगी। ठीक है, राजस्थान में सागवान के वृक्ष कहाँ पाए जाते हैं? देखो तो राजस्थान में सागवान के जो वृक्ष हैं वो दक्षिण व दक्षिणी पूर्वी भाग में पाए जाते हैं। राजस्थान में सागवान के वृक्ष दक्षिण व दक्षिणी पूर्वी भाग में पाए जाते हैं। नेक्स्ट, हरित राजस्थान कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया? हरित राजस्थान कार्यक्रम 18 जून 2009 में प्रारंभ किया गया। और ये क्यों प्रारंभ किया गया? वन विकास से संबंधित है। हरित राजस्थान, देखो आपको समझ में आ रहा होगा, हरित राजस्थान मतलब कि राजस्थान को हरा भरा करने का कार्यक्रम किया चा, चालू हुआ। कब? 18 जून 2009 में चालू किया गया। और यह वन विकास से संबंधित है, यानी कि वनों का विकास करने से संबंधित है यह। राजस्थान में बाघ परियोजना के जन्मदाता कौन है? कैलाश सांखला जी जो हैं दोस्तों, बाघ परियोजना के जन्मदाता हैं। राजस्थान में जो बाघ परियोजना हुई है उनको जन्म देने वाले कौन हैं? कैलाश सांखला जी। और कैलाश सांखला जी कहाँ से हैं? जोधपुर से हैं।
राजस्थान का सबसे छोटा अभयारण्य कौन सा है? सरिस्का अभयारण्य जो कि अलवर में स्थित है, राजस्थान का सबसे छोटा अभयारण्य 3.122 किलोमीटर के साथ, और यह 2012 में राजस्थान का जो है अभयारण्य घोषित किया गया। क्लियर? हमने क्या पढ़ा? हमने देखा कि राजस्थान का सबसे छोटा अभयारण्य कौन सा है। तो आप बात करोगे कि सरिस्का अभयारण्य जो है, जो कि अलवर में स्थित है, यह राजस्थान का सबसे छोटा अभयारण्य 3.0122 किलोमीटर के साथ में राजस्थान का सबसे छोटा अभयारण्य है। ठीक है, और यह 2012 में अभयारण्य घोषित हुआ। यह अभयारण्य हरे कबूतरों के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों। ठीक है, हरे कबूतरों के लिए प्रसिद्ध है। अब हम एक बार इसका रिवीजन कर लेते हैं। राष्ट्रीय मरु उद्यान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर में स्थित है, परंतु इसको राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा नहीं दिया गया, इसको राष्ट्रीय उद्यान में शामिल नहीं किया गया। राजस्थान में केवल तीन ही राष्ट्रीय उद्यान है, केवलादेव, रणथंभौर और मुकुंदरा हिल्स। राष्ट्र यहाँ पे आपको आकल वुड फॉसिल्स पार्क मिलेगा। आकल वुड फॉसिल पार्क आपको राष्ट्रीय मरु उद्यान में मिलेगा और यहाँ पे सेवन घास पाई जाती है जो कि सबसे पौष्टिक घास है। राजस्थान में सागवान के वन कहाँ मिलेंगे? दक्षिण में और दक्षिण पूर्वी भाग में पाए जाते हैं। हरित राजस्थान कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया? 18 जून 2009 में प्रारंभ किया गया। हरित हरित राजस्थान कार्यक्रम, हरित राजस्थान कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया दोस्तों? तो हरित राजस्थान कार्यक्रम जो है 18 जून 2009 में प्रारंभ किया गया और यह वन विकास से संबंधित है। यह कार्यक्रम वन विकास से संबंधित कार्यक्रम है। राजस्थान में बाघ परियोजना के जन्मदाता कौन है? तो वो है कैलाश सांखला जी। कहाँ पे? जोधपुर से। कैलाश सांखला जी कहाँ से हैं? जोधपुर से हैं। यह राजस्थान के बाघ परियोजना के जन्मदाता हैं। राजस्थान का सबसे छोटा अभयारण्य कौन सा है? राजस्थान का सबसे छोटा अभयारण्य सरिस्का अ अभयारण्य जो कि अलवर में है। यह राजस्थान का सबसे छोटा अभयारण्य 3.0122 किलोमीटर के साथ 2012 में घोषित किया गया।
अब देखो राजस्थान की दूसरी बाघ परियोजना कौन सी है? तो सरिस्का अलवर जो है यह राजस्थान की दूसरी बाघ परियोजना 1978 में स्थित शुरू किया गया। यह हरे कबूतर के लिए प्रसिद्ध है। 1 नवंबर 1955 को इसे अभ्यारण्य घोषित किया गया। देखो आपको ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि सरिस्का अलवर जो अभ्यारण्य है इसको अभ्यारण्य कब घोषित हुआ? तो यह 1 नवंबर 1955 में अभ्यारण्य घोषित हुआ। और दूसरी बाघ परियोजना सरिस्का अलवर में कब शुरू हुई? 1978 में दूसरी बाघ परियोजना यहाँ पे शुरू हुई, ठीक है। राजस्थान का दूसरा छोटा अभ्यारण्य, सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है राजस्थान का? तो आप बोलोगे सरिस्का अ। अब मैं आपको पूछ रहा हूं राजस्थान का दूसरा छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? तो आप क्या बोलोगे? सज्जनगढ़ अभ्यारण्य। सज्जनगढ़ अभ्यारण्य कहाँ पे है फ्रेंड्स? उदयपुर में है। सज्जनगढ़ अभ्यारण्य कहाँ पे है? उदयपुर में है। इसे यहाँ राजस्थान का प्रथम जैविक उद्यान जो है अप्रैल 2014 में स्थापित किया गया। राजस्थान का दूसरा जैविक उद्यान नाहरगढ़ के अंदर है दोस्तों, ठीक है। तो आप ये चीजें ध्यान रखना। देखो मैं आपको क्या पूछ रहा हूं, राजस्थान का दूसरा छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? तो आप क्या बोलोगे? सज्जनगढ़ अभ्यारण्य। ये इसका क्षेत्रफल 5 किलोमीटर समथिंग है इसका, ठीक है। सरिस्का अ अलवर का जो है वो 3.0122 मतलब 3 किलोमीटर अप्रोक्स है, और ये जो है सज्जनगढ़ ये 5 किलोमीटर अप्रोक्स है। तो राजस्थान का दूसरा छोटा अभ्यारण्य सरिस सज्जनगढ़ अभ्यारण्य जो कि उदयपुर में है, ठीक है। इसे राजस्थान का प्रथम जैविक उद्यान अप्रैल 2014 में स्थापित किया गया था। कुरंजा पक्षी और काले हिरन के लिए प्रसिद्ध है। कुरंजा पक्षी और काले हिरन यहाँ पे बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। कहाँ पे? सज्जनगढ़ अभ्यारण्य उदयपुर में। तो सज्जनगढ़ अभ्यारण्य जो कि राजस्थान का दूसरा छोटा अभ्यारण्य है, यह काले हिरन और कुरंजा पक्षी के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों। सर्वाधिक सांप कौन से अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? तो सर्वाधिक सांप जो है शेरगढ़ अभ्यारण्य बारह में पाए जाते हैं। शेरगढ़ अभ्यारण्य बारह। ये बारह नाम क्यों पड़ा था? क्योंकि यह बारह गांवों का समूह था, इसलिए इसको बारह नाम पड़ा इसका, ठीक है। शेरगढ़ अभ्यारण्य जो बारह में स्थित है, यहाँ पे आपको सर्वाधिक सांप पाए जाते हैं। सांपों का अभ्यारण्य, सांपों की शरण स्थली कहा जाता है, और परवन नदी जो है वो यहीं से गुजरती है। शेरगढ़ अभ्यारण्य से ही परवन नदी गुजरती है।
घड़ियालों को सुरक्षित करने के लिए बनाया गया अभ्यारण्य कौन सा है? चंबल घड़ियाल वन्य जीव अभ्यारण्य जो है, इसे यह घड़ियालों को सुरक्षित करने के लिए बनाया गया है। घड़ियालों का प्रजनन केंद्र है, घड़ियालों का संसार कहा जाता है, इसे जलीय अभ्यारण्य भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये जल जल पे बना हुआ है, यानी जलीय अभ्यारण्य, इसलिए इसको कहा गया। तो घड़ियालों को सुरक्षित, यानी घड़ियाल जो है उसको सुरक्षित करने के लिए कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य बनाया गया? तो चंबल घड़ियाल वन्य जीव अभ्यारण्य। घड़ियालों का संसार कहा जाता है, घड़ियालों का यह प्रजनन केंद्र है, जलीय अभ्यारण्य है यह, ठीक है। राजस्थान की दूसरी बाघ परियोजना कौन सी है? सरिस्का अलवर जो है राजस्थान की दूसरी बाघ परियोजना 1978 में यहाँ पे शुरू किया गया। यह हरे कबूतरों के लिए प्रसिद्ध है और 1 नवंबर 1955 को इसे अभ्यारण्य घोषित किया गया, 1 नवंबर 1955 को, ठीक है। राजस्थान का दूसरा छो, छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? तो आप बोलोगे सज्जनगढ़ अभ्यारण्य, जो कि उदयपुर में है। यह राजस्थान का दूसरा छोटा अभ्यारण्य है। यह राजस्थान का प्रथम जैविक उद्यान अप्रैल 2014 में स्थापित किया गया और राजस्थान का दूसरा जैविक उद्यान नाहरगढ़ जयपुर में स्थापित किया गया है। कुरंजा पक्षी और काले हिरन के लिए प्रसिद्ध है सज्जनगढ़ अभ्यारण्य। सर्वाधिक सांप कौन से अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? तो सर्वाधिक सांप जो है शेरगढ़ अभ्यारण्य बारह में पाए जाते हैं। शेरगढ़ अभ्यारण्य बारह में सर्वाधिक सांप पाए जाते हैं। परवन नदी जो है यहीं से गुजरती है दोस्तों। घड़ियालों को सुरक्षित करने के लिए बनाया गया अभ्यारण्य कौन सा है? तो वो है चंबल घड़ियाल वन्य जीव अभ्यारण्य, जो कि घड़ियालों को सुरक्षित करने के लिए बनाया गया है। घड़ियालों का संसार कहा जाता है, घड़ियालों का प्रजनन केंद्र है, इसे जलीय अभ्यारण्य के नाम से भी जाना जाता है। चंबल घड़ियाल वन्य जीव अभ्यारण्य को जलीय अभ्यारण्य के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। राजस्थान का अंतर्राज्यीय अभ्यारण्य कौन सा है? अंतर्राज्यीय अभ्यारण्य तो चंबल अभ्यारण्य जो है यह राजस्थान का अंतर्राज्यीय अभ्यारण्य है। क्यों है? क्योंकि यह राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश में फैला हुआ है। यह राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश तीन जिलों में फैला हुआ, तीन राज्यों में फैला हुआ है। राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, राजस्थान, यूपी, एमपी, ऐसे याद कर लो, ठीक है।
तो जो चंबल अभ्यारण्य है उसको अंतर्राज्यीय अभ्यारण्य कहा जाता है क्योंकि यह राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में फैला हुआ है। यहाँ पे गंगा डॉल्फिन पाई जाती है। कौन सी? गंगा डॉल्फिन पाई जाती है। सर्वाधिक चीतल कहाँ पाए जाते हैं? तो सर्वाधिक चीतल जो है सीता माता अभ्यारण्य प्रतापगढ़ में सबसे ज्यादा चीतल पाए जाते हैं। सीता माता अभ्यारण्य प्रतापगढ़ में सबसे ज्यादा चीतल पाए जाते हैं। उड़न गिलहरियों का स्वर्ग भी कहते हैं। यहाँ पर सागवान के बहुत अधिक वन पाए जाते हैं। सीता माता अभ्यारण्य को उड़न गिलहरी का स्वर्ग कहा जाता है। यहाँ पे सागवान के वन सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। हिमालय के बाद सर्वाधिक जड़ी बूटियां जो है वो सीता माता अभ्यारण्य में ही पाई जाती है। हिमालय के बाद सर्वाधिक जड़ी बूटियां जो है वो आपको सीता माता अभ्यारण्य में ही पाई जाएगी। हिमालय, विंध्याचल पर्वतमाला व मालवा के पठार के संगम में यह स्थित है। सर्वाधिक चीतल कहाँ पाए जाते हैं? सीता माता अभ्यारण्य प्रतापगढ़ में सर्वाधिक चीतल पाए जाते हैं। सर्वाधिक चीतल सीता माता अभ्यारण्य प्रतापगढ़ में पाए जाते हैं। उड़न गिलहरियों का स्वर्ग कहा जाता है। सागवान के वन सर्वाधिक पाए जाते हैं और हिमालय के बाद सर्वाधिक जड़ी बूटियां जो है वो आपको यहीं पर मिलेगी। और यह हिमालय व विंध्याचल पर्वतमाला व मालवा के पठार के संगम में स्थित है। हिमालय, विंध्याचल पर्वतमाला व मालवा के पठार के संगम में ये सीता माता अभ्यारण्य है। यहाँ पे दो जल स्रोत भी हैं, लव और कुश, दो जल स्रोत हैं। सीता माता की समाधि भी यहाँ पे पाई जाएगी। सर्वाधिक चीतल कहाँ पाए जाते हैं? प्रतापगढ़ में। क्लियर। उड़न गिलहरी की दूसरी बस्ती किसे कहते हैं? फुलवाड़ी की नाल जो कि उदयपुर में है, इसको उड़न गिलहरी की बस्ती कहा जाता है। देखो, पहली बस्ती, पहली जो उड़न गिलहरी कहा? सीता माता अभ्यारण्य में, और सीता माता की दूसरी बस्ती किसे कहते हैं? फुलवाड़ी की नाल जो कि उदयपुर में है, इसे उड़न गिलहरियों की बस्ती कहा जाता है। और यह जो है फुलवाड़ी की नाल महाराणा प्रताप की शरण स्थली भी रही है। दोस्तों, क्या रहा है? यह महाराणा प्रताप की शरण स्थली भी रही है। तो उड़न गिलहरी का दूसरी बस्ती फुलवाड़ी की नाल उदयपुर में स्थित है और यह महाराणा प्रताप की शरण स्थली भी रही है। तो एक बार हम रिव्यू कर लेते हैं।
राजस्थान का अंतर्राज्यीय अभयारण्य कौन सा है? चंबल अभयारण्य राजस्थान का अंतर्राज्यीय अभयारण्य है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश में फैला हुआ है। इसे यहाँ पे गंगा डॉल्फिन भी पाई जाती है। राजस्थान का अंतर्राज्यीय अभयारण्य चंबल अभयारण्य, क्योंकि यह तीन राज्यों में फैला हुआ है, राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में। गंगा डॉल्फिन भी पाई जाती है। सर्वाधिक चीतल कहाँ पाए जाते हैं? सीता माता अभयारण्य प्रतापगढ़ में सर्वाधिक चीतल पाए जाते हैं। उड़न गिलहरियों का स्वर्ग भी कहते हैं इसको। सागवान के वन यहाँ पे सबसे ज्यादा पाए जाते हैं और हिमालय के बाद सर्वाधिक जड़ी बूटियां जो है आपको सीता माता अभयारण्य में ही मिलेगी। अरावली व विंध्याचल पर्वतमाला व मालवा पठार के संगम में स्थित है। उड़न गिलहरी की दूसरी बस्ती किसे कहते हैं? फुलवाड़ी की नाल उदयपुर को उड़न गिलहरी की बस्ती कहते हैं और यह महाराणा प्रताप की शरण स्थली है। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको आज का क्लास? आपको मैंने आई थिंक सारी चीजें याद करा दी होगी। एक बार हम इसका क्विक रिव्यू करते हैं जिससे हमें चीजें और भी अच्छे से हमारे माइंड में फिट हो जाए। देखो, पहला मेरा क्वेश्चन था, देश का सबसे छोटा बाघ अभयारण्य कौन सा है? रणथंभौर अभयारण्य, जो कि देश का सबसे छोटा बाघ अभयारण्य है, भारतीय बाघों का घर भी कहते हैं। राजस्थान की सर्वप्रथम बाघ परियोजना यहीं से स्टार्ट हुई थी, ठीक है। 1 नवंबर 1980 को राजस्थान का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया और 1974 में टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट यहाँ पे शुरू किया गया। एशिया का सबसे बड़ा पक्षी प्रजनन केंद्र कौन सा है? केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो है एशिया का सबसे बड़ा पक्षी प्रजनन केंद्र है। भरतपुर में गंभीर व बाण गंगा नदी के किनारे पे स्थित है। एशिया जो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है यह भरतपुर में स्थित है और गंभीर व बाण गंगा नदी के किनारे पे स्थित है। राष्ट्रीय राजमार्ग 11 में स्थित है। 1956 में इसे पक्षी अभ्यारण्य और 1985 में विश्व धरोहर में शामिल किया गया। तो आपको समझ में आया, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान एशिया का सबसे बड़ा पक्षी प्रजनन केंद्र है। भरतपुर व गंभीरी बाण गंगा, भरतपुर में गंभीरी और बाणगंगा नदी के किनारे पे स्थित है। राष्ट्रीय राजमार्ग 11 में स्थित है। 1956 में पक्षी अभ्यारण्य और 1985 में विश्व धरोहर में शामिल किया गया।
राजस्थान का तीसरा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा? तो आप बोलोगे दर्रा वन्य जीव अभ्यारण्य। राजस्थान का तीसरा राष्ट्रीय उद्यान 2012 जनवरी 9 जनवरी 2012 में घोषित किया गया। यहाँ पर सर्वाधिक सारस व घड़ियाल पाए जाते हैं। 2013 में इसे राजस्थान का तीसरा टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट अभ्यारण्य घोषित किया गया। देखो 2012 में तो इसको राष्ट्रीय उद्यान और 2013 में टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट अभ्यारण्य घोषित किया गया। राजस्थान में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? तो राजस्थान में तीन राष्ट्रीय उद्यान हैं, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव पक्षी अभ्यारण्य और तीसरा है मुकुंदरा या टाइगर हिल्स, मुकुंदरा दर्रा हिल्स अभ्यारण्य। राजस्थान में वन्य जीव अभ्यारण्य कितने हैं? राजस्थान में 26 वन्य जीव अभ्यारण्य हैं। माउंट आबू को हटा दिया क्योंकि mount Abu eco sensitive zone में आ चुका है और बिसलपुर को नया वन्य जीव अभ्यारण्य घोषित किया गया। राष्ट्रीय मरु उद्यान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय मरु उद्यान दोस्तों जैसलमेर में स्थित है। कहाँ पे? जैसलमेर में। परंतु राष्ट्रीय उद्यान में इसको शामिल नहीं किया गया। यहाँ पे आकल फूड फॉसिल्स पार्क स्थापित है और यहाँ पे आपको सेवन घास पाई जाती है। राजस्थान में सागवान के वृक्ष कहाँ पाए जाते हैं? दक्षिण व दक्षिण पूर्वी में राजस्थान में सागवान के वृक्ष पाए जाते हैं। हरित राजस्थान कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया? 18 जून 2009 में प्रारंभ किया गया। वन विकास से संबंधित है। राजस्थान में बाघ परियोजना के जन्मदाता कौन है? कैलाश सांखला जी, जो कि जोधपुर से हैं, राजस्थान में बाघ परियोजना के जन्मदाता हैं। राजस्थान का सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा? सरिस्का अ अलवर के अंदर जो है, यह राजस्थान का सबसे छोटा अभ्यारण्य 2012 में घोषित हुआ और 3.0122 किलोमीटर के साथ यह 2012 में राजस्थान का सबसे छोटा अभ्यारण्य है। इससे पहले सरिस्का जो अलवर के अंदर है वो छोटा था, लेकिन अब इससे बाद में क्या हुआ, सरिस्का अ अलवर जो है राजस्थान का दूसरा छोटा अभ्यारण्य घोषित हुआ। राजस्थान की दूसरी बाघ परियोजना कौन सी है? सरिस्का अलवर 1978 में यहाँ पर बाघ परियोजना की शुरुआत हुई थी और हरे कबूतरों के लिए यह सरिस्का अलवर जो प्रसिद्ध है। 1 नवंबर 1955 को अभ्यारण्य घोषित किया गया था। कब? 1 नवंबर 1955 में। देश का छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? सज्जनगढ़ अभ्यारण्य उदयपुर में जो है, यह राजस्थान का दूसरा छोटा अभ्यारण्य है।
पांच किलोमीटर के साथ राजस्थान का दूसरा छोटा अभ्यारण्य कुरंजा और काले हिरन के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पे प्रथम जैविक उद्यान 2014 अप्रैल में स्थापित किया गया था। राजस्थान में सर्वाधिक सांप कौन से अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? शेरगढ़ अभ्यारण्य बारां में। देखो नाम शेरगढ़ है लेकिन शेर नहीं, सांप पाए जाते हैं, ठीक है। शेरगढ़ अभ्यारण्य जो कि बारां में है, यहाँ पे आपको सर्वाधिक सांप पाए जाते हैं। सांपों की शरण स्थली कहलाती है और यह परवन नदी जो है वो यहीं से गुजरती है। घड़ियालों को सुरक्षित करने के लिए बनाया गया अभ्यारण्य कौन सा है? चंबल घड़ियाल वन्यजीव अभ्यारण्य, जो कि चंबल, चंबल घड़ियाल वन्यजीव अभ्यारण्य घड़ियालों को सुरक्षित करने के लिए बनाया गया वन्यजीव अभ्यारण्य है। इसे घड़ियालों का संसार या घड़ियालों का प्रजनन केंद्र भी कहते हैं। यह एक जलीय अभ्यारण्य है। राजस्थान का अंतर्राज्यीय अभ्यारण्य कौन सा? चंबल अभ्यारण्य राजस्थान का अंतर्राज्यीय अभ्यारण्य है। राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में फैला हुआ है। यहाँ पे गंगा डॉल्फिन पाई जाती है दोस्तों। सर्वाधिक चित्तल कहाँ पाए जाते हैं? सीता माता अभ्यारण्य प्रतापगढ़ में आपको सबसे ज्यादा चित्तल, जो कि जिनको स्थानीय भाषा में भडेल कहा जाता है, यहीं पर मिलेंगे आपको। उड़न गिलहरियों का इसे स्वर्ग कहा जाता है। सागवान के वन सबसे ज्यादा यहीं पे पाए जाते हैं। हिमालय के बाद सर्वाधिक जड़ी बूटियां आपको सीता माता अभ्यारण्य में मिलेंगे दोस्तों। अरावली, विंध्याचल व मालवा के पठार के संगम में यह स्थित है। क्लियर? अरावली, विंध्याचल और मालवा के पठार के संगम में स्थित है। उड़न गिलहरियों की दूसरी बस्ती किसे कहते हैं? फुलवाड़ी की जो नाल है उदयपुर में, इसे उड़न गिलहरियों की दूसरी बस्ती कहते हैं और यह महाराणा प्रताप की शरण स्थली है। ठीक है दोस्तों, तो यह आज का ये टॉपिक था, ये क्लियर हो गया। कल हम इसके और भी जो क्वेश्चन है उनके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। बस अब मैं आपको एक चीज और समझाना चाहूंगा, स्टेनो की तैयारी करनी है, स्टेनो के ऊपर हमें पूरी तैयारी करनी है। एक महीने के अंदर राजस्थान हिस्ट्री कंप्लीट करा दूंगा, एक महीने में राजस्थान कल्चर कंप्लीट हो जाएगा और एक महीने में राजस्थान जियोग्राफी को कंप्लीट कराएंगे दोस्तों। और ऐसा नहीं कि ऊपर ऊपर से पूरा डिटेल में एनालिसिस करेंगे हम इन सब चीजों को, ठीक है। बस आप मेरे साथ बने रहो, आपका ये पूरा जो टॉपिक है एकदम क्लियर कराने के साथ में मैं आपको याद भी करा दूंगा। आप बोलोगे सर अब मैं एकदम प्रिपेयर हूं राजस्थान स्टेनोग्राफर की एग्जाम के लिए। मैं ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, इस टाइम को आप यूटिलाइज करोगे तो ही आप एग्जाम क्रैक कर पाओगे। अभी बहुत सारे राजस्थान में नई वैकेंसियां निकलने वाली है, हमें उन सब के लिए इस लॉकडाउन के अंदर प्रिपरेशन अच्छी करनी है। कोई भी कोचिंग की जरूरत नहीं है, कोई भी नोट्स की जरूरत नहीं है, कोई भी बुक की जरूरत नहीं है, सारा मटेरियल आपको यहीं पे मिलेगा। आप यहाँ से पढ़ोगे तो आप एग्जाम क्लियर कर लोगे। उसके बाद एग्जाम के टाइम में मैं आपको नोट्स भी प्रिपेयर जो है प्रोवाइड कराऊंगा, जिससे क्या होगा कि आप एक क्विक रिव्यू कर पाओगे, आपको पूरा वीडियो ना देखना पड़े, आप केवल जो है नोट्स को रिव्यू करो और आप एग्जाम क्लियर कर पाओ दोस्तों। ठीक है, तो मेरा यही कॉन्सेप्ट है, सारी क्लासें फ्री में रहेगी, बस मैं आपको चाहता हूं कि पूरा अच्छे से पढ़ा पाऊं, डिटेल में सारी चीजें आपको क्लियर करा पाऊं और आप एग्जाम क्लियर करो, यही मेरे लिए खुशी की बात है। तो आज के लिए हम क्लोज करते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों का हमें बहुत सपोर्ट मिल रहा है, डे बाय डे मेरे सब्सक्राइबर्स भी बढ़ रहे हैं दोस्तों और मेरा मोटिवेशन लेवल भी बढ़ता जा रहा है। तभी मैंने डिसाइड किया कि मैं एक अप्रैल से एक सितंबर से ये क्लासें स्टार्ट करूं। टाइम बहुत कम मिल पाता है मेरे को, मेरी क्लासें बहुत ज़्यादा रहती है, लेकिन फिर भी मैं टाइम निकाल के आप लोगों को एक घंटा ज़रूर देने की कोशिश करूंगा दोस्तों। ठीक है, आज के लिए क्लोज करते हैं। Thank you friend, have a nice day, bye bye.